तो दोस्तों अगर आपके पास है infinix smart 8 phone, जैसा कि आप यहाँ पे लाइव देख सकते हो, और इस फ़ोन में ऐप्स hide करना चाहते हो, किसी भी एप्लीकेशन को hide करना है, छुपाना है, तो कैसे करोगे, छुपाई गई ऐप्स को कैसे आप चलाओगे, ये भी इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। और दोस्तों मैं आपको बता दूँ, अगर आपके फ़ोन में ऐप्स hide का ऑप्शन नहीं आ रहा है सेटिंग में, तो कैसे आएगा ये भी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए कैसे करना है, तो सिंपली आपको अपने स्क्रीन पे दबा के रखना है, यानी लॉन्ग प्रेस करके रखना है। यहाँ पे मिलेगा सेटिंग का ऑप्शन, यहाँ पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखोगे hidden apps मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन, इस पे क्लिक करना है। सेट पासवर्ड इसे ऑन करना है और अपना एक ऐप हाइड का पासवर्ड बनाना है, जैसे कि इस प्रकार से हमने बनाया, दो बार डाल दिए सेम। डालने के बाद में दोस्तों जो है यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है और जिस एप्लीकेशन को hide करना है, जैसे गैलरी हो गया या दोस्तों और भी जैसे फ़ोन डायलर हमारा है, ठीक है। तो इस प्रकार से अपनी कोई भी एप्लीकेशन आप ले सकते हो, यूट्यूब वगैरह। लेने के बाद में यहाँ पे ये तीनों एप्लीकेशन हमारी hide हो चुकी हैं, आप देख सकते हो। चलाने के लिए अब यहाँ पे देखोगे वो हमारी यहाँ से भी गायब हो चुकी हैं, वो एप्लीकेशन गायब हो चुकी हैं। चलाने के लिए सिंपली दो उंगली से ऊपर को स्लाइड करना है, जो भी आपने पासवर्ड बनाया था उसे डालेंगे। अब यहाँ से चाहो आप चला भी सकते हो, इस प्रकार से ऐप hide कर पाओगे। अगर आपके फ़ोन में ऐप hide का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो सिंपली आप अपने फ़ोन को अपडेट कर दीजिए, उसके बाद में ऑटोमेटिकली आ जाएगा।